bhaujan_samaj_party अब Congress को उसके ही हथियार से मात देने की रणनीति पर काम कर रही है। हरियाणा चुनाव में Congress पर दलितों की उपेक्षा करने पर हमलावर bhaujan_samaj_party ने दलित समाज से Congress का बहिष्कार करने की अपील की है। साथ ही भाजपा को भी लपेटते हुए दलितों से अपना वोट खराब नहीं करने की अपील की है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News। दरअसल Congress और इंडिया गठबंधन के नेताओं ने लोकसभा चुनाव में संविधान को बदले जाने और आरक्षण को समाप्त करने का भाजपा पर खुलेआम आरोप लगाया था। इससे दलित वोट बैंक bhaujan_samaj_party को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ था। अब bhaujan_samaj_party Congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के विदेश में आरक्षण को लेकर दिए गए बयान को लेकर लगातार Congress पर हमलावर होती जा रही है। वो Congress को दलित विरोधी करार देने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रही है। bhaujan_samaj_party supremo mayawati रविवार को बोली कि दलित समाज Congress और भाजपा को वोट देकर उसे खराब ना करे। हरियाणा चुनाव के दौरान Congress द्वारा दलितों की लगातार की जा रही उपेक्षा और तिरस्कार से ये साबित होता है कि पार्टी में जब अब भी सब ठीक नहीं है, ऐसे में आगे क्या होगा। mayawati Congress पर आरक्षण विरोधी होने का आरोप लगाते हुए बोली कि उसके नेता अब आरक्षण को समय आने पर खत्म करने की बात कर रहे हैं, लिहाजा दलित समाज अपना एक तरफा वोट bhaujan_samaj_party को ही दे। bhaujan_samaj_party ही दलित को उनका संवैधानिक और शासक बनाने के लिए संघर्षशील है। mayawati जम्मू कश्मीर के दलितों को भी Congress, भाजपा और अन्य दलों के मिथ्ये वादों और बहकावों में नहीं आने की अपील की है। साथ ही इन दलों को दलित विरोधी इतिहास याद रखने को भी कहा है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News। शुक्रिया।